बस सरका साथ रहे, आशिरवाद रहे हमेशा, मैंने हमेशा इस बात को कहा है कि मेरे पिता जी के सर्फ सहयोगी नहीं साथी भाई की तरह और इनके परिवार से मैम से रावडी मैम यहाँ पे हैं, मिसा दी यहाँ पे हैं, तेजस्फी जी सब के साथ स्वागत है मूव मीडिया मेरा नाम केसव कुमार जाय कल देर रात जब चिराग पासवान करीब लंबे अर्से बाद लालू परसाद यादब से मुलाकात किये और वो जिस तरह से अगामी 12 सितंबर को सुर्गे रामिरास पासवान का पर्थम वर्सी है उसमें आमंतरन करने के लिए निमंतरन देने के लिए चिराग पासवान लालू परसाद यादब से मिलने पहुंचे थे लेकिन लालू परसाद यादब से मुलाकात के बाद चिराग पासवान क्या कुछ बोले हैं क्या वो तेजस्वी यादब के साथ आएंगे ये वीडियो आप देखिए देखे हम सिर्का आश्रवाद यहां पर लेने आये हैं और जैसा मैंने हमेशा कहा कि पिता तुले रहे हैं सर और आज बस इनका आश्रवाद लेने आया हूँ पिता जी की गैर मौजूदगी में मुझे जिस तरीके से सर का साथ मिला इनका आशिरवाद निरंतर मिलता रहा बस उसी आशिरवाद की कामना में आ जाया हूँ और बस सरका साथ रहे आशिरवाद रहे हमेशा मैंने हमेशा इस बात को कहा है कि मेरे पिता जी के सर्फ सहयोगी नहीं साथी भाई की तरह और इनके परिवार से मैम से, राबडी मैम हें यहां पे हैं, मिसादी यहां पे हैं, तिजस्फी जी सब के साथ बच्षपन से हम आम लोग खेले हैं, पले बढ़े हैं साथ में, बच्षपन में एक दूसरे के घर पे बेरोक्टोक आना जाना रहा है तो यह संबन वो वैसे ही हैं और आज भी सर से जो प्यार मिला आज मैं सर को बैठे हुए बोल रहा था कि आज जब इन से चर्चा हो रही थी तो मुझे वह याद आ रहा था जैसे पापा होते थे पापा के साथ बैठके हम लो बात कहते है थे चर्चा तो इनका बस देने यहां पर आया हूँ और इसलिए अभी कोई राश्नी ते चर्चा नहीं करूँगा बस सरकाशर वाले नहीं हो बस वाइस तो आपने सुना चिराख पास्मान लाली परसाद यादव से मुलाकात के बाद क्या कुछ का आने वाले समय में ही ताह हो पाएगा कि अपडेट